राजा महाराजाओं के पराक्रम के कई किस्से इतिहास के पन्नों में दर्ज हैं, लेकिन कुछ के रंगीन मिजाजी के किस्से भी बहुत हैं। हमाम में दासियों के साथ रासलीला हो या किसी दूसरे राजा की रानी पर नजर, इनकी अय्याशी के चर्चे भी रहे हैं। एक ऐसे ही अय्याश राजा के बारे में कहा जाता है कि उसके महल में लोगों को बिना कपड़ों के ही एंट्री मिलती थी। पटियाला रियासत के महाराजा भूपिंदर सिंह, इनके कारनामे जानकर आपका दिमाग चकरा जाएगा। जनाब के कारनामों के बारे में उनके ही दीवान जर्मनी दास ने अपनी किताब महाराजा में पूरा विवरण दिया है। किताब के मुताबिक महाराजा भूपिंदर सिंह ने पटियाला में लीला भवन या कह लीजिए रंगरलियों का महल बनवाया था, जहां केवल बिना कपड़ों के लोगों को अंदर आने की इजाजत थी। ये महल पटियाला शहर में भूपेंद्र नगर जाने वाली सड़क पर बाहरदरी बाग के पास है। किताब में लिखा है, महल का एक खास कमरा महाराजा के लिए सुरक्षित था। उस कमरे की दीवारों पर चारों तरफ ऐसे चित्रों की भरमार थी जिसमें महिला पुरुष काम वासना में लिप्त दिखते हैं। इस कमरे में महाराजा के भोग विलास का पूरा इंतजाम था। महाराजा ने महल के बाहर एक स्विमिंग पूल भी बनवाया था। ये पूल इतना बड़ा था, करीब 150 महिला और पुरुष एक साथ नहा सकते थे। इसी स्विमिंग पूल में शानदार पार्टियां होती थीं, जहां खुलेआम लोग अय्याशी करते थे। महाराजा ऐसी पार्टियों में अपनी प्रेमिकाओं के साथ भी खुलेआम इश्क फरमाते थे। दीवान जर्मनी दास ने महाराजा महारानी नामक किताब लिखी है, जो बेस्ट सेलर रह चुकी है। इस किताब में उन्होंने महाराजा की रंगरलियों के बारे में खुलकर लिखा है। 12 अक्टूबर 1899 को जन्मे महाराजा भूपिंदर सिंह ने 48 सालों तक राज किया। महाराजा साहब के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने 10 से ज्यादा शादियां की थीं। यही नहीं, आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि उनके करीब 88 बच्चे थे। शराब के शौकीनों के बीच मशहूर पटियाला पैग भी महाराजा भूपिंदर सिंह की ही then है। हमारे राजा महाराजाओं की अय्याशी के किस्से सुनकर यकीनन आपका दिमाग भी चकरा गया होगा। आज की पीढ़ी को बेशर्म कहने वाले ऐसे महाराजाओं को क्या कहेंगे?